चुनाव आयोग ने आम चुनाव 2024 के लिए तारीखों का एलान कर दिया है 16 मार्च को मुख्य चुनाव आयोग राजियू कुमार ने लोकसवा चुनाव का शडियोल जारी किया 19 अप्रेल को पहले चरण की वोटिंग होगी और आखरी चरण की वोट एक जून को डाले जाएंगे इस तरह से कुल साथ चरणों में वोटिंग होगी लेकिन क्या आपको पता है कि आपके राजिय में कब पड़े का वोट नहीं पता तो चलिए हम बता देते हैं इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान की लोकसवा सीटों के बारे में राजस्थान में कुल दो चरणों में लोकसवा के चुनाव होगे पहले चरण में 19 अप्रेल को गंगानगर, बीकाने, चुरू, जूंजनू, सीकर, जैपूर, रूरल, जैपूर, अलवर, भरतपूर, करावली, दौलपूर, दौसा और नागावर में वोटिंग होगी जबकि दूसरे चरण में 24 अप्रेल को टौंक, सवाई, मादोपूर, अजमेर, पाली, जोधपूर, बाड़मेर, जालोर, उदैपूर, बांसवाड़ा, चितोड़गर, राजसमंद, भीलवाड़ा, कोटा और जालावाण 12 में वोटिंग होगी इलेक्शन सेड्यूल के बाद अब चलते हैं राजस्थान के समी करणों की ओर राजस्थान में लोगसवा की कुल 25 सीटे हैं, इसमें से 4 सीटे अंसूची जात और 3 सीटे अंसूची जन जात के लिए रिजर्व हैं अगर मौजूदा राजनीतिक इस्तिती की बात करें तो राजस्थान में इस समय कुल लोगसवा के 21 सांसद हैं और 21 के 20 बीजेपी के हैं दिसंबर 2023 में विधान सवा चुनाओं के नतीजे आने के बाद विधायक बने 4 सांसदों ने इस्तिफा दे दिया था इसमें से राजवर्दन सिंगरा ठोड, दिया कुमारी और बाबा बालकनाथ 3 सांसद बीजेपी के जबकि 1 सांसद राश्ट्री लोगतांतिक पार्टी के हनवान बेनिवाल थे यहां आपको बता दें कि 2019 के लोगसभा चुनाओं में 25 की 25 सीटों पर इंडिये को जीत मिली थी 24 सीटों पर बीजेपी को जबकि 1 सीट नागावर पर इंडिये के साथ चुनाओं लड़ रहे राश्ट्री लोगतांतिक पार्टी के अध्यक्ष हनवान बेनिवाल चुनाओं जीते थे इस बार हनवान बेनिवाल बीजेपी से अलग होकर चुनाओं लड़ रहे हैं जबकि कांग्रेस को एक वी सीट लोगसभा चुनाओं में राजस्थान से नहीं मिली थी जबकि 2018 से 2023 तक राजस्थान में कांग्रेस की सरकार देती अब 2023 में हालात बदल चुके हैं बीजेपी राज की सत्ता में भी है और खेंदर में भी ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि कांग्रेस बीजेपी के डबल इंजन सरकार को कितना टक्र दे सकती है